चार जन्वरी 1986 विच नकोदर विखे कुछ रारती अंसरावलों एक गुरूर द्वारा साहिब उपर हमला करके शिरी गुरूर ग्राण साहिब जी दे पावन सरूप अगन पे इटकरन दी कटना दे बाद पावन सरूपा दी मांग कर रहे सिखां उपर गोलियां चला के चार स केशन जवानानानू मार्मकॉंड दी कटनातो दूसी सारे ही जानुओं साका नकोदर दे नाम नाल जाने जान दे सिखतरम देते हास देस होल ना कते अनमनुखी कारे दे चश्म दीत गवाहां दे दसनाय कि नकोदर विखे पावन सरूप अगन पेट द्यत्ते जान दी कटन पुलिस द्वारा चलाई इस गोली नाल पाई रविंदर सिंग लित्रा पाई हर्मिंदर सिंग पाई पलतीर सिंग अते पाई चलमन सिंग शहीद हो गई इचारे ही नौजवान सिक्स्टूडेंट फेडरेशन दिनाल जुडे होई सन दे रात तक शहीद होई तिन सिंगा दी शनाक्त भी हो गई सी पर पुलिस ने किसे वी शहीद दी लाश परिवार नू सौंपन दी बजाए उनना नू अनपचाता करार दे के खुद ही ओनादा सस कार कार देता एथे ही बास नहीं सी इलाका वासी संगता ने गोली चलोन वाले पुलिस इंस्पेक्टर जस्कीरत सिंग डिस्पी नकोदर दे गनमें जस्पीर सिंग जस्सी एस्पी ओपरेशन अश्विनी कुमार अती सी एर पी एफ दे उस एस्पी दी पच्छान भी कर ले सी कटना दे कोई दो किलोमीटर दे के रे अंदर पुलिस दे सुरख्या दस्तिया ने देशत बनाई रखी अते नेडले पिंड शेर पुर आद तों वी दे करीब सिखा नू चुके तंग परेशान की था चार फरवरी 1986 नू नकोदर विच चार सिख नौजवाना दा वहशियाना टांग नाल शहीद कार दिता गया उनना नू सगोदोशी पुलिस अफसरा नू श्रोमनी अकाली दल दी पार्टी विच अते सरकार विच वड़े वड़े ओदे दे के सिखा नू मारन दा इनाम दिता गया उस समय दे पुलिस अते प्रसाशन दे अफसरा इजहार आलम अते दर्बारा सिंग गुरू ने शरयाम सिखा दा विरोध की था तो हान उदास दे ये कि इस कान विच शहीद होई चारे सिख नौजवाना दा मिटी दे तेल पाके सस्कार की था गया 1986 तो लेके इस कतले आम दी गूंज हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट अते एथो तक की विदान सबा तक भी पैचुकी है परंतु 35 साल भी जान दे बाद भी सारे सबूत सपष्ट होन दे बावजूद भी हले तक कोई इंसाफ नहीं मिले आए अते उनादा परिवार इंसाफ ल झाल